नमस्कार, गूड आफ्टनून और हेलो स्टुडेंट्स आज हम कुछ स्पक्राबली की वर्ट्स पर डिसकास करेंगे उनमें से फर्स्ट है वोपिंग वोपिंग का मेनिन है हमारी नसर में बढ़ा जैसे कि हमारे नसर में हम इस आंगल से वारी नसर में बढ़ा है और फिर सेकंड है ऑटो डियाक्त का मीनिंग है अपको ज्यादा इंडोलों वर्ट्स को ज्यादा एक्स्पेल करती है कि हालो डियर स्टुडेंस और फ्रेंट्स मैं आपके समक्ष्पना कुछ वोक्यूलरी के वर्ट्स लेतर के उपस्तित हूं आपसे केवल मेरा यही सुजाव है बिंति है प्रात्ना है कि यह जो मैं वीडियो बना रहा हूं तो मैं प्रते एक दिन 5-6-7 वर्ट्स आपके सामने पेश करता हूं और यह 5-6 वर्ट्स ही नहीं है यह पांच से एक द्रिश्य हमान है एक अलग-अलग अपना इनका संसार है तो आपको चाहिए कि जब यह वीडियो देखें तो इन परते एक वर्ट्स को उतारें अपनी डायरी में और इन परते एक वर्ट्स का जो मैं समझा रहा हूं उसको भी मेरे का वर्ट वाई वर्ड लिख लें वर्बेटिम बोलते हैं जिसको वर्बेटिम लिख लें और फि तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है और वीडियो का टाइम देखते ही और यह तो 30 मिनिट का है तो स्टुडेंट होता है देखे ही नहीं तो मैं केवल एक शीडिंग करता हूं जर्मिनेशन की कारवा मैं करता हूं उसको प्लांट को फुल फ्लेश ट्री बनाने का काम मैं आपसे आशा करता हूं ताकि आपने दोनों मील करके आपको अंग्रेजी शिखा सेकें सरु कि यह फिर है पॉस्ट यह पहले आता और प्री बार्वाद है यानि यह जो कोई भी गठना गठी है उसको यह आप कहते हैं कि प्रीपोस्टरस है या कोई स्टेटमेंट आपका किसी का प्रीपोस्टरस है या किसी का सजेशन प्रीपोस्टरस है तो हम कहते हैं कि इसमें अहांसी के अलावा कुछ नहीं है यह बेहुद पहना पेर्ट पहणा और icon to see going जो ना चाहिए था वह काम आप पहले कर रहें और पहले ने वाला का North旮 करने में कर नहीं को बहुत ही शांधरघ्जांपल से programs कि पहले आप अपना कोट पहनले और कोट के तो यह वशलिए ने को स्पने बनेगे तो आपको लोगों को लोग आप अंसी का पात्र बनेंगे नहीं बनेंगे इसलिए अंसी का पात्र नहीं बनें जो भी आप स्टेट्मेंट बोले बेलकुल जो हैने बेलकुल तोल करके मोल करके और जो गठना है वास्ट्विक जिसको आप फ्यूचर में डिफेंड कर सेगे वेची बात बोढ़ना तो मैं आपको कोई पढ़ाना नहीं चाहूँगं मैं तो इसको आवैड करना चाहूँगा कि वह इतना संसार प्रीपोश्ट्र का जीतना बीपड़ा संसार है उस संसार को क्यवल आप बाहर से देख सकते हैं उसомगते हैं और दnous पास्ट्रवाय प्रीफाय है कि हो जो ऑगनिक कमपाॉंड है या ऑगनिक पदार्थ है उसका प्यूटरिफिगेशन हो जाता है प्यूटरिफिगेशन का मतलब है कि उसपे पर बेक्टिरियल एक्टिवीटीइ इतने ज now होता होता है कि वह पदार्ग डिकंपोज हो जाता है और डिकंपोज होने के बाद में जो वेक्टरियल मास है वह सारे मर जाएंगे और मरने के बाद में वह सड़ने लग जाएगा प्यूट्रीड हो जाएगा प्यूट्रीड का मतलब यह सड़न्द बादना बेड ओडर बेड समेल इसलिए हम कहते हैं कि कोई भी पदार्ग यही सड़ने लग गया है भी टाइम या कोई वेक्ट्रीड एक्टिविटी के कारण तो हम उसको बोलते हैं प्यूट्रिफाई और इसको क्रिया को प्यूट्रीड लगा सकते हैं और यह तो नाउन हो जाएगा वह प्यूट्रीफिकेशन है तो जिस प्रकार से आजकल जो चल रहा है मौसम गर्मी कार वह तो आम तोर पर जो वेजिटेबल्स हैं पके-पकाई सामान हैं वह प्यूट्रिफाइड हो जाते हैं और फिर आपको आउट उप यूज यानि नौन एडिवर हो जाता है अब आप देखिये ओव्लीट्रेट ओव के छोड़दो तो लिटरेट हहता है ओव लिटरेट यानि जो लिखावा है उसको मीठा ना लिटरेट का मतलब लिखावा है अवलेट मर निखावा तो जिसका लेज़ेट्ट पालक्ष किसी कषें कyoung करदें और इसका बहुतराइट पुझाल इसको कनृ कर दें इसकु नहीं था तो obliteration, obliterate, यानि the letter which I had written has been obliterated, obliterated का मतलब है ऐसी process से कि उस letter को ही बिलकुल पढ़ने या गया, नहीं रहने दिया गया, या कोई परिवार है, कोई species है, उसको यदि हमने उस environment से smug कर दिया, extension कर दिया उसका, तो हम कह देंगे कि this has been obliterated, तो obliterated का मतलब है, समाथ करना, ना वह है, डिनाव में, अब आप इसको डिनाव मेंट मत बोल जाना, इसका pronunciation घसल है, आखरी आखरमें, डिनाव में, डिनाव में नहीं बोलना है, डिनाव में, तो डिनाव में का मतलब है, final result, की नतीज़े क्या निकला, बस, यानि कोई भी फ में और इसकाσαозм किताब है, वह उसका सारा दिखा करके, novel का, film का, कुछ भी हो, इसका डिनाव में क्या निकला, तो डिनाव में, य yani उसका जो final result है, उसका जो final nisks लिए आपकी बॉकुबलेरी का इस्टा होना चाहिए इसलिए मैंने इसको इंट्रेट किया है ना डिसलेक्षिया या परसन हो सकता है डिसलेक्षिक डिसलेक्षिया एक बीमारी है मानसिक बीमारी है जिसके कारण व्यक्ति जोने लिखे वे वर्ट्स का उच्छार्ण नहीं कर सकता लिखे वे वर्ट्स का उच्छार्ण नहीं करता ए बोल देगा प्रन्द्विधि आपने A के साथ में B और लगा दिया, तो उसके मुश्किल हो जाती है, तो वो A भी नहीं बोल सकता, तो डिसलेक्षिया एक बिमारी होती है, बाकी intelligence में कोई कमी नहीं हो सकती उस ब्यक्ति में, पर आपको यही जानना चाहिए कि यह मांसिक बिमारी है, और वो comprehend नहीं कर सकता, लिखे जो बिमारी हो किसी को, तो वो डिसलेक्षिया बिमारी कहलाती है, और उस ब्यक्ति को डिसलेक्षित कहते हैं, और यह बिमारी जूंकि मैंने पढ़ा है, तो मैंने पाया है, कि बड़े-बड़े परशित साइंटिस्टों को भी बिमारी थी, जैसे नाम लिया है एडिशन सा का एक जो है मानसिक बिमारी होती है. जिससे वेक्ति सब्दों का उचारण सहचीतरी नहीं बोल सकता है बस यह दिशेलक्षिया एकनोस्टिक और एकनोस्टिक का मतलब ये अजीह कि अपनु क्टिक का मजलब थ conquistati K도 है और उसका स्थित्वए और की गोड नहीं यह दोनो एक्स्टीम पर है कि थाइस्ट मानता कि गोड का existence है, atheist मानता है कि गोड का existence नहीं है, तो इन दोनों के बीच में एक word इजाद किया T.S. hooks लेने, अठारा सो गुन सत्र में, वो था agnostic, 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 जानना, यानि मैं नहीं जानता कि गोड है या नहीं है, मैं पक्का नहीं कह सकता कि है भी या नहीं भी है, तो एसे जो religious मानता वाले लोग हैं, उनको हम agnostic बोलते हैं, यानि थरिष्टिक, एथरिष्टिक और agnostic, और मैं प्रसंग आ गया है, तो मैं T.S. Huxley शाब का भी आपको थोड़ा सा संदर्ब दे दूँ, कि Darwin के थोरी को, चुंकि लोगों ने बहुत, क्रिश्य नीटी ने बहुत अपोज किया था, कि परबातमा ने तो जो है न, क्रिएट किया है, यूनिवर्स को, साथ दिन लगे थे, ये थे दिन लगे एक दिन आरम किया था, और आप कहते हैं, ये इवोल हुए हुई है, तो T.S. Huxley ने बहुत दमदार तरीके से, दार्वीन की थोरी को उस समय डिफेंड किया था, तो ये ऐसे सज्जन है, और उस ने ये एग्नोस्टिक सब्द का, जो है न, नियोलोजी, नियोलोजी बोलते हैं, नए सब्द बनाता, ये नियोलोजी उननिक किया था, अवंत गार्ड, इसको भी आप प्रनेंशियेशन सी लेना, अवंत गार्ड है, मत बोलना, अवंत गार्ड, अवंत गार्ड मनि आगे चलने वाला, वेंगार्ड, फ्रांस फ्रेंच वाड़ा, वेंगार्ड, आगे चलने वाला, जो कला के छेतर में, म्यूजिक के छेतर में, पैंटिंग के छेतर में, जो नही बिदा की रचना क करते हैं जो नया रास्ता खोलते हैं जो नई जमीन तोड़ते हैं अपने लिए नई पकडंडे बनाते हैं और फिर दुनिया उसको फॉलो करती है ऐसे लोगों को हम अवंत गार्ड करते हैं क्योंकि समय समय पर उसी सरक्ल में नहीं कुंते आते हैं प्रभू भेजता है ऐसे मा इसको भी आप गाफे मत बोलगे ना गाफ का मतलब है कोई आप से इस परकार की जो है ना बहंकर गलती हो जाए जिस पर लोग हैंसे है ना यह एक तरह से इंबरेशिंग सिच्वेशन आने वाली गलती है इस गाफ है वो नहीं करनी है अब आपका गाफ का एक्जांपल दे देता हूं कि जैसे मां लीजिए कि बाप और बेटी जा रहे हैं बाप और बेटी जा रहे हैं और बेटी के जो है उसका फ्रेंड आ जयता है और वो बोलत परकार से जैसे महात्मा घंदी थे तो स्रीलंका घ्यतै तो सीरेलंका में बावी उनके पास बैठी ती डाइस पर और गांदी जी शीरेलंका की जो सजन थे नो जो इंट्रोडुक्शन करा रहे थे सब का तो इस परकार के जो जो प्रसंटेशन है वो जाब की rising तो मैंने आज आपको यह थोड़ा सारा सुरूप से बताने की कोशिश की है आशा करता हूं कि आप इन सब्दों को अच्छी तरह से ना हिर्दंगम करेंगे और यह दी नहीं समुझ में आया है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे मैं पुना उनको जो है ना बहुत अच् और थोड़े से हस लिए और फिर वीडियो पूरा सुनावा कर लिया इसे कोई शिदोन वाला नहीं है इसे तो अच्छा है कि जो नेट खराब करते हूं वह ही मत करना बस आप से मैं यह चाहता हूं कि आप उन्नती करो और इन सब्दों को सिंखो यह सब्दी नहीं है यह अल और वह ही यह यहीं है än नहीं हैं और यह चाहत हैं आप को आप है।